और ये चीजें कुछ लोग जान बूच करके सरारतन इस्टिको पैनिक बनाने का प्रियास कर रहे हैं और उसके मात्यम से अफ़ा फैला करके एक नतारत्मत पैदा करने का प्रियास कर रहे हैं। मैं आपको फिर इस बात को कह सकता हूँ। एक तो मैंने आपके सामें तीन दिनों के प्रदेश के अंदर कोविट के जो पेसेंट हैं। प्रदेश के अंदर पिछले तीन दिन के अंदर कम हैं। लखनों के अंदर अगर आप देखेंगे तो प्रति दिन जितने पोविट पॉजिटिव केस हैं एक उनकी संख्या में लगातार गिरावट आई हैं। पांच हजार पांच सो से लेकर के आज पांच हजार पांच सो तक पहुंची है। और रिकबरी अगर आप देखेंगे तो जितने पॉजिटिव केस आ रहे हैं उससे ज्यादा रिकबरी करेट लोखनों में है। देखें यह चीजे मैं इस बात को कह सकता हूं कि जो यह कृत्रिम अभाव पैदा करने का प्रियास क्या जा रहा है। ना बेड्स की कमी है ना ऑक्षीजन की कमी है ना रैंडिस जीवर की कमी या किसी अनने जीवन रखसक दवा की भी कमी नहीं है। यह कृत्रिम अभाव दिखाने का उस लोगों के दौरा प्रियास और उसके माध्यन से अभाव पैदा करके भगदर किस्ति दिख्यों कि जिन लोगों को प्रदेश में अविवस्तार अराजकता पैदा करने का उसर नहीं मिला। कि आपदा का काल है। हमने सरोदलिय बैठक भी करके सब लोगों से इस बारे में पील की थी। सभी लोग मिल करके इसमें एक-एक ब्यक्ति का जीवन हमारे लिए मैं तुफुन यह राजनीती का समय नहीं। अगर सरकार गलत कर रही है आप सरकार पर प्रहार करें। लेकिन किसी ब्यक्ति के जीवन के साथ खिलवार मत करें। लेकिन आप तब भी बयानवाजी देख रहे होंगे। जो लोग एक-एक-डेटेड़ साल से यूपी में नहीं आये हैं। वे लोग बयानवाजी कर रहे हैं। वे लोग भी बोल रहे हैं।